अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू टुडेज़ लेक्चर। जैसा कि प्रीवियस लेक्चर में हमने इंग्लैंड की सिक्सटीन सेंचुरी के सारे इवेंट्स कवर किए थे कि उस टाइम पे पॉलिटिकली क्या कंडीशंस थी इंग्लैंड की और क्या क्या इवेंट्स हो रहे थे इंग्लैंड में। अब जो Thomas Hobbes हैं वो 1588 में इंग्लैंड के एक टाउन मैम्सबरी में पैदा हुए। अब Thomas Hobbes की जो बर्थ है वो प्री मेच्योरली हुई थी क्योंकि उस टाइम पे स्पेन और इंग्लैंड की लड़ाई हो रही थी। आल्दो स्पेन हार चुका था लेकिन इंग्लैंड का जो माहौल है वो बहुत ज़्यादा कैओटिक था। और इस कैओटिक माहौल के अंदर जो Thomas Hobbes की मदर हैं वो स्पेनिश आर्मिडा से बहुत ज़्यादा डर के उन्होंने प्री मेच्योर बर्थ किया Thomas Hobbes को। इस प्री मेच्योर बर्थ का Thomas Hobbes की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट आपको नज़र आएगा और इनकी फ़िलासफ़ी में भी आप देखेंगे कि वो हमेशा अपनी लाइफ को लेके क्योंकि बहुत ज़्यादा कंसर्न रहते थे, डरे हुए रहते थे, तो वो स्टेट से एक चीज़ का ही मुतालबा करते हैं कि वो सबसे पहले सिक्योरिटी ऑफ लाइफ प्रोवाइड करें। तो ये आप आगे जाके पढ़ेंगे। अब जो Thomas Hobbes हैं वो एक अनएजुकेटेड क्लर्जी मैन के बेटे थे और जब ये Thomas Hobbes चार साल के थे तो इनके फादर ने इनको छोड़ दिया, इनकी फैमिली को छोड़ दिया और इनकी अपब्रिंगिंग इनकी मदर और इनके भाई ने की। Thomas Hobbes का एडमिशन 1603 में 15 साल की उम्र में ऑक्सफोर्ड में हुआ, लेकिन उस वक्त ऑक्सफोर्ड में एक स्कॉलास्टिसिज्म पढ़ाया जा रहा था। स्कॉलास्टिसिज्म एक ऐसी थियोलॉजी है जो मेडिवियल पीरियड के कंसेप्ट्स पे और उसकी रीजनिंग पे बेस करती है। उस टाइम ज़्यादातर ट्रेडिशनल वेज और कस्टम बेस्ड स्टडीज़ होती थी जो कि Hobbes को पसंद नहीं थी, क्योंकि हमने देखा कि जो रिनेसेंस एरा है वो फोर्टीनथ से लेकर सिक्स सेवनटीन्थ सेंचुरी तक के टाइम को हम कहते हैं, जबकि Hobbes किस सेंचुरी में पैदा हुए? सिक्सटीन्थ सेंचुरी में। तब तक तो रिनेसेंस पूरे यूरोप में फैल चुकी थी। याद रहे कि रिनेसेंस एरा हम उस टाइम को कहते हैं जब लोग मेडिवियल पीरियड की थियोलॉजी से और थियरी से निकल कर साइंटिफिक अप्रोच और प्रैक्टिकल वेज को अपना रहे थे स्टडीज़ में, अपनी डेली लाइफ में और हर चीज़ में इनोवेशन ला रहे थे साइंटिफिकली। तो इसमें इसलिए Hobbes को स्कॉलास्टिसिज्म पढ़ना पसंद नहीं था, तो वो अपना ज़्यादातर वक्त बुक बुक शॉप्स में और इधर गुजारते थे। फिर 1608 तक उन्होंने अपना बीए कंप्लीट कर लिया। Thomas Hobbes की अगर पब्लिक लाइफ देखी जाए तो अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करने के बाद Thomas Hobbes ने एक कवेंडिश फैमिली, जो कि इंग्लैंड की एक रॉयल फैमिली थी, वहाँ पे एक बच्चे विलियम कवेंडिश को एज अ ट्यूटर पढ़ाना शुरू कर दिया। अब Thomas Hobbes की शुरू से ही रॉयल फैमिली के साथ इंटरेक्शन से आप एक चीज़ ऑब्ज़र्व करेंगे Thomas Hobbes की फ़िलासफ़ी में कि उनके दिल में कोई ना कहीं मोनार्की के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर ज़रूर था। उसके बाद Thomas Hobbes ने एक फेमस बुक थ्यूसिडीड्स का तर्जमा भी किया 1629 में। उसके बाद जब 1628 में विलियम कवेंडिश की डेथ हो गई।
विलियम कवेंडिश की डेथ के बाद Thomas Hobbes ने सर जर्वेज क्लिंटन के बेटे को एज अ ट्यूटर पढ़ाना शुरू कर दिया। वहाँ पर उन्होंने ज्योमेट्री और उसकी सिस्टमेटिक अप्रोच से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए और इन, इसका इन्फ्लुएंस उनकी साइंटिफिक पॉलिटिकल थ्योरी में भी आपको नज़र आएगा। 1631 में Thomas Hobbes फिर एज अ ट्यूटर अपने जो पुराने शागिर्द थे, जो उनका विलियम कवेंडिश थे, उनके बेटे को एज अ ट्यूटर पढ़ाना शुरू कर दिया और उनका नाम भी उनके फादर के नेम पे विलियम कवेंडिश ही रखा गया। फिर अपने स्टूडेंट विलियम कवेंडिश के साथ Thomas Hobbes ने यूरोपियन टूर किया और वहाँ पर different scientific figures like Galileo के साथ उनकी मुलाकातें हुई, जो कि स्कॉलास्टिसिज्म के भी ख़िलाफ़ थे। तो उन, उनसे मिलके ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए और उनकी फ़िलासफ़ी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट है इनके इस टूर का भी। अब हम ये बात प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि उस टाइम पे इंग्लैंड में एक सिविल वार हो रही थी किंग और पार्लियामेंट के दरमियान। अब हम देखेंगे कि Thomas Hobbes की क्या एक्टिविटीज़ रही इस सिविल वार के दौरान। अब 1637 में यूरोपियन टूर से वापस आकर चार्ल्स वन को सपोर्ट किया Thomas Hobbes ने। अब क्योंकि वो उनका रॉयल फैमिली के साथ एक इंटरेक्शन भी रहा है तो वो उनके दिल में सॉफ्ट कॉर्नर भी था मोनार्की के लिए, तो इसलिए उन्होंने चार्ल्स वन को सपोर्ट किया अगेंस्ट प्यूरिटन्स के। अब इस सिविल वार की डिटेल्स मैं ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुकी हूँ, तो मैं यहाँ पे उसको एक्सप्लेन नहीं करूँगी। उस टाइम पे Thomas Hobbes ने कुछ बुक्स लिखी, जैसे the elements of law, nature and politics, जिसकी वजह से उनको 1640 में इंग्लैंड से निकाल दिया गया, जलावतन कर दिया। 11 साल तक वो जलावतन रहे, तब वो मूव कर गए थे फ्रांस में। वहाँ पे उनकी मुलाकात हुई डिकार्ट से। अब डिकार्ट जो है ये एक फ्रेंच साइंटिस्ट हैं, मैथमेटिशियन हैं और फ़िलासफ़र भी हैं। इस तरह वो इन 11 सालों में डिफरेंट इंटेलेक्चुअल कंट्रोवर्सीज़ में एंगेज होते रहे और वो टाइम ज़्यादातर Hobbes ने स्पेंड किया दी काइव और लेवियाथन वाली बुक को लिखने में, और ये Hobbes की बहुत फेमस बुक्स हैं। अगर आप प्रीवियस लेक्चर को सुनेंगे और सिविल वार के सारे सिनेरियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि चार्ल्स वन का जो है वो सर कलम कर दिया गया था और हुकूमत जो थी वो पार्लियामेंटेरियंस ने संभाल ली थी। तो इस टाइम पे Thomas Hobbes को तो निकाल दिया गया था इंग्लैंड से, लेकिन Thomas Hobbes जब वापस आए फिर उनकी इंटरेक्शन हुई चार्ल्स टू के साथ, क्योंकि चार्ल्स वन को का तो सर कलम कर दिया गया था। अब Thomas Hobbes को 1640 में जलावतन किया गया और वो चले गए थे फ्रांस में, और 1651 में वो वापस आए तो 11 साल उन्होंने जलावतनी में गुजारा। फिर देखें कि वापस आके उन्होंने चार्ल्स टू के साथ इंटरेक्शन की। अब उनकी रॉयल फैमिलीज़ के साथ तो इंटरेक्शन हमेशा से रही क्योंकि वो उनके बच्चों को पढ़ाते थे, तो इस तरह उनकी किंग और उनके बच्चों के साथ भी इंटरेक्शन रही है। तो Thomas Hobbes ने अपनी बुक लिवायथन को चार्ल्स को भी दिया, जो चार्ल्स टू था। चार्ल्स वन का सर कलम कर दिया गया था, चार्ल्स टू उसका बेटा था, उसको भी बुक दी और डिफरेंट अपने रॉयलिस्ट फ्रेंड्स को भी वो बुक पेश की।
अब इस बुक लिवाइथन में हॉब्स ने एब्सोल्यूट गवर्नमेंट को सपोर्ट किया था, लेकिन जो उसके पहले रॉयलिस्ट फ्रेंड थे, जो उसकी जलावतनी पे नाखुश थे, अब वो उस पर Thomas Hobbes पे अटैक करना शुरू हो गए। क्योंकि Thomas Hobbes ने लिवाइथन में जहाँ पे एब्सोल्यूट गवर्नमेंट को तो सपोर्ट किया था, जो कि एक मोनार्की की फॉर्म होती है, लेकिन मोनार्की में जो डिवाइन राइट का पावर होती है एक रूलर के पास, उसको मानने से Thomas Hobbes ने इनकार कर दिया, जो कि उसके रॉयल फ्रेंड्स में नाराज़गी का बाइस बना। और फिर Thomas Hobbes ने लिवाइथन में एंटी कैथलिक भी बहुत सी बातें की हुई थी, जिसकी वजह से फ्रांस में जो पादरी थे उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और उनकी तरफ से हमला होने का खदशा भी पैदा हुआ Thomas Hobbes को। तो Thomas Hobbes की प्री मेच्योर बर्थ की वजह से उनको तो वैसे ही अपनी ज़िंदगी का बहुत ज़्यादा डर रहता था, वो उनके दिल में लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी थी। तो उन्होंने इंग्लैंड में ही वापस आकर आराम से रहने का फ़ैसला कर लिया। अब आप देखेंगे कि Thomas Hobbes की ज़िंदगी में जो उनकी प्री मेच्योर बर्थ हुई, फिर उन्होंने सिविल वार का टाइम देखा, फिर उनकी डिफरेंट साइंटिफिक फिगर्स के साथ इंटरेक्शन रही, फिर वो इंटेलेक्चुअल कंट्रोवर्सीज़ के साथ इंगेज रहे, फिर उन उनका जो टाइम था जिसमें वो पैदा हुए वो रिनेसेंस टाइम था। उस टाइम रिनेसेंस पूरे यूरोप में फैल चुका था, तो उनकी जो थॉट थी वो बहुत ज़्यादा साइंटिफिक थी। तो आप देखेंगे कि उनकी फ़िलासफ़ी जो है वो कितनी साइंटिफिक अप्रोच को फॉलो करती है। अब जैसा कि Thomas Hobbes ने अपनी सारी लाइफ में सिविल वार का टाइम देखा, तो उसने एक चीज़ ऑब्ज़र्व की कि यहाँ पर तो किसी की भी ज़िंदगी और प्रॉपर्टी की कोई सिक्योरिटी नहीं है। तो उसका मेन कंसर्न ये था कि कोई एक ऐसी स्टेट हो जहाँ राइट टू लाइफ या right to self preservation at least आपका एब्सोल्यूट पावर के अंडर सिक्योर रहे। क्योंकि वो समझता था कि ज़िंदगी तो खुदा की तरफ से दी गई है, तो किसी भी स्टेट का ये राइट नहीं है कि वो किसी भी इंडिविजुअल की लाइफ ऐसे ही आर्बिट्रेरी मैनर से ले ले। हाँ, अगर कोई ये समझता है कि उसने लॉ एंड आर्डर फॉलो नहीं किया, देन आप उसकी लाइफ ले सकते हो। इस राइट टू लाइफ को आगे चल के हम Thomas Hobbes की फ़िलासफ़ी में पढ़ेंगे डिटेल के साथ इंशाल्लाह। अब इंग्लैंड की सिविल वार में जब चार्ल्स द फर्स्ट का सर कलम कर दिया गया तो गवर्नमेंट चली गई पार्लियामेंट के पास, लेकिन फिर भी इंग्लैंड के हालात बेहतर नहीं हुए, क्योंकि वहाँ पर स्टिल किंग के भी सपोर्टर थे और पार्लियामेंट के भी सपोर्टर थे और रिलीजियस कंट्रोवर्सी भी एग्जिस्ट कर रही थी। तो इंग्लैंड के हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे थे। तो 1660 में इंग्लैंड ने चार्ल्स द सेकंड, जो चार्ल्स वन का बेटा था, उसको दोबारा तख्त पर बिठा दिया गया और उसकी मोनार्की को दोबारा इस्टेब्लिश कर दिया गया। चार्ल्स द सेकंड जो अब किंग बन चुका था इंग्लैंड का, उसकी पहले इंटरेक्शन हो चुकी थी Thomas Hobbes के साथ, जब Thomas Hobbes ने उसको अपनी बुक लिवाइथन दी थी। तो जो चार्ल्स द सेकंड है वो ऑलरेडी इम्प्रेस था Thomas Hobbes की विटनेस से और उसकी कंपनी को बहुत ज़्यादा इंजॉय करता था।
लेकिन Thomas Hobbes को उस टाइम पे बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा अपनी लिखी हुई उन बुक्स की वजह से जिसमें उसने ज़्यादा सपोर्ट की हुई थी रॉयल फैमिली की, मोनार्की की। इसलिए 80 साल की उम्र में उसने उन तमाम राइटिंग्स को जला दिया जिसमें उसके ख़िलाफ़ कोई लीगल प्रूफ ना मिल सके। चार्ल्स ने भी Thomas Hobbes को वार्न किया कि ऐसी कंट्रोवर्शियल राइटिंग्स को पब्लिश ना करे जिसमें उसने रॉयल प्रोटेक्शन की बात की हुई है। इसीलिए Thomas Hobbes की बहुत सी राइटिंग्स को उनकी डेथ के बाद ही पब्लिश किया गया। Thomas Hobbes की डेथ इंग्लैंड में ही दिसंबर 1679 को हुई। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि Hobbes का मेथड क्या था अपनी फ़िलासफ़ी को समझाने का और इसको एक रॉयलिस्ट क्यों कहा जाता है। अब यहाँ पर अगर हम एक क्विक रिव्यू लें कि अभी तक हमने क्या पढ़ा, तो हमने देखा कि Thomas Hobbes की अर्ली लाइफ के क्या इवेंट्स रहे, फिर उस हमने देखा कि उसकी पब्लिक लाइफ किस तरह गुजरी, उसकी रॉयल्स के साथ किस तरह इंटरेक्शन रही, फिर हमने देखा कि Thomas Hobbes की लाइफ सिविल वार से किस तरह इफ़ेक्ट हुई, फिर हमने देखा कि Thomas Hobbes की रॉयल फैमिली के साथ इंटरेक्शन होने की वजह से सिविल वार में Thomas Hobbes ने चार्ल्स वन को सपोर्ट किया, जिसकी वजह से उसको जलावतन कर दिया गया था और ग्यारह साल तक वो फ्रांस में रहा। वहाँ पे डिफरेंट साइंटिफिक फिगर्स के, के साथ वो मिला, डिफरेंट फिलासफर्स के साथ उसकी इंटरेक्शन हुई और उसने अपनी फेमस बुक लिवाइथन भी फ्रांस में ही लिखी थी। लेकिन उसकी वजह से फ्रांस के रिलीजियस तबके में बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी पैदा हुई और Thomas Hobbes को डर हुआ कि उसकी जान ख़तरे में है, तो फिर वो दोबारा इंग्लैंड आ गए और वहाँ पे पीसफुली रहे। फिर हमने Thomas Hobbes की लाइफ को देखा चार्ल्स the second के टाइम पे कि जब उसको मोनार्की दोबारा दी गई तो तब Thomas Hobbes के ज़िंदगी के क्या हालात हैं, हमने वो डिस्कस किए। अब हम देखेंगे कि इन सारे सर्कमस्टांसेस की वजह से, इन सारे लाइफ इवेंट्स की वजह से Thomas Hobbes की फ़िलासफ़ी किस तरह डेवलप हुई। नेक्स्ट वीडियो में वो हम देखेंगे इंशाल्लाह।